Hello friends, welcome back to CSA instructor YouTube channel. तो आज के इस वीडियो में हम लोग DBMS Keys के बारे में पढ़ेंगे। तो ये वीडियो CITS in CSA यानी Computer Software Application trade के लिए है। तो आप लोगों का एक सब्जेक्ट है DBMS, तो उसका एक टॉपिक है आपके सिलेबस में keys and types of keys. तो आज हम लोग वही डिस्कस करेंगे। तो I hope आप लोगों का एडमिशन हो चुका होगा और सेशन स्टार्ट हो चुका है। तो सिलेबस को भी हम लोग शुरू करते हैं। तो आज के वीडियो में हम लोग Keys के बारे में पढ़ेंगे। तो यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट है Keys के बारे में, जो कि आपका थ्योरी है। चलिए थ्योरी को हम लोग एक बार पढ़ लेते हैं और समझ लेते हैं Keys क्या होता है। तो फर्स्ट पॉइंट जो है, keys play an important role in the relational database. Keys क्या करता है, एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है relational database में। तो relational database क्या होता है वो भी हम लोग देखेंगे जब टाइप्स ऑफ DBMS हम लोग पढ़ेंगे तब। तो अभी हम लोग Keys पे फोकस करेंगे। नेक्स्ट पॉइंट है, it is use to uniquely identify any record और row of data from the table. तो ये पॉइंट काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इस पॉइंट को आप लोग नोट कर लीजिए। ये क्या करता है, Keys क्या करता है, यूनिकली आइडेंटिफाई करता है किसी भी रिकॉर्ड को आपके टेबल से। तो Keys का डेफिनेशन यही है, it is use to uniquely identify, यानी इसका उपयोग किया जाता है यूनिकली आइडेंटिफाई करने के लिए किसी भी रिकॉर्ड को आपके टेबल से या किसी भी डेटा को आपके टेबल से या किसी भी टेबल से। तो Keys का मैं रियल लाइफ एग्जांपल में मैं आप लोगों को बताता हूँ। ये एग्जांपल अगर आप लोग याद रखते हैं तो आप कहीं भी Keys के बारे में बता सकते हैं। तो Keys जैसे आप लोग इंडिया में सभी लोगों के पास आधार कार्ड होगा, तो आधार कार्ड क्या है, एक तरह से यूनिक आईडी है, आपका यूनिक आईडी है, एक तरह से कह सकते हैं Keys है। यानी पूरे इंडिया में किसी भी व्यक्ति को पहचानने के लिए उसका यूनिक आईडी यानी आधार कार्ड के थ्रू हम लोग पहचान सकते हैं। तो इससे अच्छा एग्जाम्पल Keys का कुछ भी नहीं हो सकता है। क्लियर? अभी हम लोग एग्जाम्पल और भी देखेंगे जो कि हमारा थियोरेटिकल होगा, कॉन्सेप्ट पे आधारित होगा, लेकिन रियल लाइफ एग्जाम्पल जो है आपका आधार कार्ड Keys का बेस्ट एग्जाम्पल है। यानी किसी भी व्यक्ति को आइडेंटिफाई करना है यूनिकली तो हम लोग आधार कार्ड के थ्रू इंडिया के किसी भी व्यक्ति को आइडेंटिफाई कर सकते हैं। नेक्स्ट है पॉइंट Keys के बारे में, It is also use to establish and identify relationship between table. ये क्या करता है, यू उपयोग करता है। It is also use to establish identify relationship between tables. तो ये टेबल्स के बीच में रिलेशनशिप को इस्टेब्लिश करता है और आइडेंटिफाई करता है कि किस तरह का रिलेशनशिप है टेबल्स के बीच में। तो ये तीनों पॉइंट आपको Keys के बारे में क्लियर हो गया। तो keys play an important role in the relational database. Keys का डेफिनेशन क्या होता है? It is use to uniquely identify any record और row of data from the table. And next point जो है हमारा, it is also use to establish and identify relationship between tables. Clear? और रियल लाइफ एग्जांपल मैंने आप लोगों को बता दिया। आपका आधार कार्ड क्या है, एक तरह से आपका यूनिक आईडी है, या एक तरह से आपका एक की है जिसके थ्रू आपको आइडेंटिफाई किया जा सकता है यूनिकली। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं फॉर एग्जांपल, जो हमारा थियोरेटिकल एग्जांपल है, in an in a student table ID is used as a key because it is unique for each student. यानी एक स्टूडेंट नाम का टेबल है, उसमें हम लोग आईडी को Keys के तौर पे यूज करेंगे क्योंकि आईडी क्या है, यूनिक है प्रत्येक स्टूडेंट के लिए। समझ में आ रहा है? तो ये है हमारा एग्जाम्पल। अभी हम लोग टेबल के थ्रू देखते हैं। देखिए यहाँ पर एक टेबल है, स्टूडेंट टेबल कह सकते हैं इसको। तो स्टूडेंट का आईडी है, स्टूडेंट का नेम है, स्टूडेंट का ट्रेड है और स्टूडेंट का एड्रेस है। तो स्टूडेंट आईडी में देखिए 101 पहला स्टूडेंट का आईडी है, 102 एंड 103। नेम कुछ भी है, ए बी सी, ट्रेड है उसका C S A, C S A, C S A और एड्रेस कुछ भी एक्स वाई जेड। तो यहाँ पर हमको बी नाम के स्टूडेंट को खोजना है, यानी बी नाम के स्टूडेंट को आइडेंटिफाई करना है। तो कैसे करेंगे? तो यहाँ पर हम लोग आईडी को क्या करेंगे, आईडी को हम लोग की डिक्लेयर करेंगे, यानी आईडी के थ्रू हम लोग किसी भी स्टूडेंट को पहचान सकते हैं। जैसे आपके CSA ट्रेड में एक नाम के दो व्यक्ति हो सकते हैं, जैसे राम नाम का दो व्यक्ति है, एक आपका वेस्ट बंगाल का है और दूसरा आपका उत्तर प्रदेश का है। तो वहाँ पर पहचानने के लिए हम लोग उसके आईडी के थ्रू पहचान सकते हैं कि कौन सा राम आपका वेस्ट बंगाल का है और कौन सा राम आपका उत्तर प्रदेश का है।
तो मैं जो भी बता रहा हूँ उसको आप लोग याद रखिए, इससे ज़्यादा कुछ नहीं है Keys में। काफ़ी बच्चे कंफ्यूज रहते हैं, तो मेरी बातों को सुनिए और जो भी थ्योरी लिखा हुआ है उसको नोट कर लीजिए, इससे ज़्यादा Keys में कुछ नहीं है। तो हम लोगों ने रियल रियल लाइफ एग्जाम्पल भी देखा आधार कार्ड का, और यहाँ पर हमारा थियोरेटिकल एग्जाम्पल है। तो प्रैक्टिकली हम आप लोग कर सकते हैं इसको। एसक्यूएल में, mysql में आप लोग Database बनाइए, वहाँ पर टेबल क्रिएट किया जाता है। कैसे टेबल क्रिएट किया जाता है मैं वीडियो ऑलरेडी अपलोड कर चुका हूँ। तो वहाँ पर आप लोग जब टेबल बनाएंगे स्टूडेंट नाम का, तो वहाँ पर आपका आईडी या रोल नंबर को आप लोग Keys यानी Primary key डिक्लेयर कर देंगे, जिससे आप किसी भी स्टूडेंट को यूनिकली आइडेंटिफाई कर सकते हैं। चलिए, I hope अब आप लोगों को समझ में आ गया होगा Keys क्या होता है। नेक्स्ट है, यहाँ पर भी वही है, एक स्टूडेंट टेबल है, उसमें आईडी को Keys डिक्लेयर किया गया है, नेम, एड्रेस और कोर्स। तो आईडी के थ्रू किसी भी स्टूडेंट को आइडेंटिफाई कर लिया जाएगा। नेक्स्ट है हमारा types of Keys. तो types of Keys कितने प्रकार के की होते हैं? तो मेनली जो हमारे चार प्रकार के की होते हैं वो कौन-कौन है? पहला है हमारा Primary key, दूसरा है हमारा Candidate key, तीसरा है हमारा Super key और चौथा है हमारा Foreign key. तो ये चार जो महत्वपूर्ण की है हमारे DBMS के अंदर। तो कौन-कौन से की हुए आपके? Primary key, candidate key, super key and foreign key. तो ये चार की आपके बेसिकली हैं। तो नेक्स्ट वीडियो में हम लोग types of key पढ़ेंगे, यानी पहला की जो है हमारा Primary key, उसके बारे में पढ़ेंगे। तो आज के वीडियो में हम लोगों ने जो पढ़ा Keys क्या होता है, Keys का एग्जाम्पल देखा और Keys का डेफिनेशन और real life example of keys. तो आधार कार्ड होता है हमारा रियल लाइफ एग्जाम्पल। की का डेफिनेशन क्या होता है, तो key is used to uniquely identify any record और row of data from the table. तो किसी भी रिकॉर्ड या डेटा को किसी भी टेबल से यूनिकली आइडेंटिफाई करने के लिए हम लोग Keys का यूज करते हैं। तो एग्जाम्पल भी हम लोगों ने देख लिया। तो आज के वीडियो में बस इतना ही। तो चलिए एक महत्वपूर्ण बात, जो भी आप लोग हैं CITS in CSA के स्टूडेंट, किसी भी एनएसटीआई से हो या किसी भी आईटीओटी से हो, तो उन सभी से रिक्वेस्ट है कि आप अपने फ्रेंड के साथ शेयर कर दें। तो ये मेरा पहला क्लास है आपके CSA के लिए। तो DBMS का फर्स्ट क्लास है what is की। तो हम लोगों ने Keys के बारे में पढ़ा। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग Primary key के बारे में पढ़ेंगे। तो वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और अपने CSA के फ्रेंड के साथ शेयर कर दीजिए। Thanks for watching this video. अगर कोई भी डाउट हो तो आप लोग कमेंट कीजिए, कमेंट जरूर कीजिएगा। Thanks for.